Today we are going to discuss the Hindu newspaper article. So let's get started. So friends, ये आर्टिकल जो है एक व्यक्ति के बारे में है, जो व्यक्ति कहाँ से है, आंध्र प्रदेश से है, जो कि एक वीडियो शूट करता है। किसका वीडियो शूट करता है? अपनी पत्नी का। और कब शूट करता है? जब उसकी पत्नी अपने जीवन को क्या कर लेती है, समाप्त कर लेती है। It means वो सुसाइड कर लेती है, तब वो अपनी पत्नी का वीडियो शूट करता है। वीडियो शूट करने के बाद उसे उस महिला के मायके भेज देता है, जहाँ से ये वीडियो क्या होती है, सोशल मीडिया पे वायरल हो जाती है। सोशल मीडिया पे वायरल होने के बाद पुलिस जो है इन्वेस्टिगेट करना शुरू करती है, जिससे पता चलता है कि ये औरत Harrassment के कारण सुसाइड कर ली है। फिर इस व्यक्ति को क्या कर लिया जाता है, अरेस्ट, अरेस्ट कर लिया जाता है। It means कि उस पे जो है सेक्शन 306, सेक्शन 306 का केस फाइल किया जाता है ऑफ इंडियन पेनल कोड, यानी भारतीय दंड संहिता के धारा 306 का केस फाइल किया जाता है। तो इसमें हम लोग ये भी देखेंगे कि सेक्शन 306 है क्या। Okay, first at all we need to know what is Harrassment. Harass means होता है प्रताड़ित करना और Harrassment मीन्स होता है प्रताड़ना। It means कि, अ, किसी भी व्यक्ति को या किसी, किसी भी व्यक्ति को किसी व्यक्ति के द्वारा यदि प्रताड़ना दी जाती है, that is called Harrassment, तो उसे Harrassment कहा जाता है। और ये किसी व्यक्ति को भी हो सकता है, औरत के साथ भी हो सकता है। और ये जो है किस टाइप की प्रताड़ना होती है, यानी किसी व्यक्ति के द्वारा ऐसा बिहेव करना, इस वे में बिहेव करना जो आपको क्या फील करवाए, डिस्ट्रेस, तनाव, ह्यूमिलिएट, अपमान और थ्रीटेन यानी धमकी या भय पैदा करवाए, वो क्या क्या Harrassment में आते हैं। और देखिए ये कोई भी हो सकता है, जिसे आप जानते हैं वो भी, I mean neighbour, और जिसे आप नहीं जानते हैं वो भी हो सकता है। It means stranger. तो स्ट्रेंजर भी हो सकते हैं, नाइबर भी होते हैं, मेल हो सकते हैं, फीमेल होते हैं, हो सकते हैं। और ये मेंटली और फिजिकली दोनों तरीके से एंड इमोशनली ऑल्सो टॉर्च किया जाता है। हम लोग देखते हैं Harrassment के केस क्या हैं इंडिया में। तो देखिए, अ, 1860 IPC, it means Indian Penal Code, भारतीय 1860 की भारतीय दंड संहिता के संशोधन में, अमेंडमेंट यानी संशोधन में ले आया गया, कई सारी सेक्शंस लाई गई, यानी कई सारी धाराएँ लाई गई, जिसमें, जिनमें से क्या है three hundred, three hundred fifty four यानी धारा 354 क्या है, असॉल्ट यानी हमला, और criminal force to women with intent to outrage और मॉडेस्टी। तो देखिए यानी किसी भी औरत के, किसी भी औरत के आत्मसम्मान को ठेस पहुंचाने के इरादे से जो हमला या फिर क्रिमिनल फोर्स किया जाता है वो सेक्शन 354 में आता है।
और हम उसके बाद देखते हैं सेक्शन 354 ए, थ्री हंड्रेड धारा तीन सौ चौवन ए में जो आते हैं उसमें sexual harrassment and punishment for sexual harrassment आते हैं। अब हम लोग देखते हैं सेक्शन 509 यानी 500 धारा 509। तो धारा 509 के अंतर्गत ये आता है जब किसी औरत के आत्मसम्मान को अपमान करने के इरादे से कोई ऐसे वर्ड बोले जाएं, जेस्चर इशारे किए जाएं, कोई एक्ट यानी कार्य किए जाएं, तो वो सेक्शन 509 में आता है। और सेक्शन 375 एंड 376 यानी धारा तीन सौ पचहत्तर एंड छिहत्तर के अंडर सारे रेप की केसेस आती हैं। तो ये रहा हमारा Harrassment की धाराएं नहीं बल्कि और भी धाराएं होती हैं, बस मैंने यहाँ चार धाराएं मेंशन किया है, जो कि सबसे पहला क्या है सेक्शन 354 असॉल्ट और क्रिमिनल फोर्स के लिए, सेक्शन 354 ए सेक्सुअल Harrassment के लिए, सेक्स, सेक्शन 509 जो कि वर्ड जेस्चर एंड एक्ट किए जाते हैं किसके इरादे से, और किसी औरत के आत्मसम्मान को अपमान करने के इरादे से। ओके, अब हम लोग देखते हैं सेक्शन 306 क्या है। 306 अबेटमेंट ऑफ सुसाइड है। अबेटमेंट ऑफ सुसाइड होता क्या है? अबेट मीन्स होता है उकसाना और अबेटमेंट मीन्स होता है उकसाव, यानी किसी भी व्यक्ति को सुसाइड करने के लिए उकसाना। या
इसमें जो पनिश किया जाता है उकसाने वाले व्यक्ति को, उसे इम्प्रिजनमेंट यानी जेल की सज़ाएँ दी जाती हैं और ये जेल की सज़ा दस साल तक हो सकती है। प्लस इसमें फ़ाइन भी लाइएबल किया जाता है, यानी फ़ाइन भी पे करना पड़ता है। तो ये था हमारा सेक्शन 306 ओके।